पिछली वीडियो में हमने हिंदी लिट्रेचर के पार्ट पांच जहां चाहां वहां राको शुरू किया था आज हम इसी पार्ट को आगे कंटीनू करेंगे हम इस परग्राफ को पढ़ेंगे इला गाने में तो उनका साथ देती पर उनके साथ पेंगे नहीं ले पाती पेंगे यानी जूले को आगे पीछे ले जाना रस्सी पकड़ने को हाथ पढ़ाती मगर हाथ तो उठते ही नहीं थे वे चुपचाप एक किनारे बैठ चाती मन ही मन सोचती मैं भी ऐसा कुछ क्यों नहीं कर पाती हूँ प्रत के खेल में शामिल हो जाती साथियों के साथ जम कर दोड़ती मगर जब धपा करने की बारी आती तो फिर निराश हो जाती हाथ ही नहीं उठेंगे तो धपा कैसे देगी वे बहुत कोशिश करती पर उसके हाथों नेतों जैसे उसका साथ ना देने की ठान रखी हो इलाश ने अपने हाथों की इस जित को एक चुनोती वाना इस पेरागराफ में बताये गया है कि अब जो इलाश थी उसके पैर तो सही तरीके से काम करते थे मगर हाथ नहीं जैसे बच्चे जूला जूलते थे लेकिन इला नहीं जूल पाती थी क्यों नहीं जूल पाती थी क्योंकि जूला जूलने के लिए रस्षी को पकड़ना पड़ता है कभी वे एक किनारे बैठ कर सूचती कि सब बच्चों की तरह मैं भी सभी काम क्यों नहीं कर पाती हूँ वे बच्चों के साथ भाग भाग कर पकड़न पकड़ाई का खेल तो खेल लेती थी परंथ धपा नहीं दे पाती थी क्योंकि धपा देने के लिए तो हांसे किसी कमर पर मारना होता है जो वे नहीं कर पाती थी वे भग कोशिश तो कर दी थी पर उसके हाथ नहीं उरपा दो थे, उसका साथ नहीं दिते थे इला ने इस बात को चुनौती की रूप में सुविकार किया अब हम आगे पढ़ेंगे उसने वैस अप अपने पैरों से करना सीखा जो हम हाथों से करते हैं दाल भात खाना, दूसरों के बाल बनाना, फर्ष बहारना फर्ष बहारना का मतलब होता है जाड़ू लगाना कपड़े दोना, तरकारी काड़ना, यहां तक की तक्ति पर लिखना भी उसने एक स्कूल में दाखला ले लिया दाखली का मतलब होता है एडमीशन लेना दाखला मिलने में भी उसे परशानी हुई कहीं तो उसकी सुरक्षा को लेकर चिंता थी कहीं उसके काम करने की गती को लेकर किसी काम को तो वै इतनी फुर्टी से कर जाती कि देखने वाले दंग रह जाते दंग मतलब होता है आश्यर चकित हो जाना पर किसी किसी काम में थोड़ी भद परशानी तो आती ही थी वै परशानीयों के आगे गुटने टेकने वाली नहीं थी गुटने डेकना मतलब होता हार मान लेना उसने दसमी कक्षा तक पढ़ाई की वे दसमी की परिक्षा पास नहीं कर पाई इला को यह मालुम ना था कि परिक्षा के लिए उसे अत्रिक्त समय मिल सकता है अत्रिक्त पतलव होता है? अलग से, एक्स्ट्रा उसे ऐसे व्यक्ति की सुवधा भी मिल सकती थी जो परिक्षा में उसके लिए लिखने का काम कर सके यह जानकारी इला को समय रहते मिल जाती तो कितना अच्छा रहता उसे इस बात का दुख है पर यहां आकर सब कुछ खत्म तो नहीं हो जाता ना अब इस पैदागर आप में बताया गया है कि हम जो भी काम अपने हातों से करते हैं तो इला कैसे करती थी इला पैरों से करती जैसे दाल भात खाना यानि खाना खाना दूसरें के बाल बनाना जाडू लगाना सबजी काड़ना यहां तक की तक्ति पर लिखना वी उसने एक स्क स्टी को लेकर सुरक्षा को लेकर चिंता थी कहीं उसकी काम करने की स्पीट को लेकर किसी काम को तो वह इतनी जल्दी कर लेती थी कि द्रोक देखते रहाते थे लेकिन किसी काम में उसे परशानी भी होती थी लेकिन वह इन परशानीयों से कभी भी हार नहीं मानते थी उसने दसमी कक्षा तक पढ़ाई तो की लेकिन वो दसमी कक्षा को पास नहीं कर पाई उसे उस टाइम उसमें ये नहीं मता था कि उसे परिक्षा देने के लिए अलग से समय एक्स्टा टाइम मिल सकता है और उसे एक ऐसे व्यक्तिकी भी सुब्धा मिल सकती थी जो परिक्षा में उसकी लिखने का काम कर सके अगर ये जानकार ये इन्फरमिशन उसे मिल जाती तो कितना अच्छा रहता तो शायद वो पास भी हो जाती लेकिन यहीं पर आकर सब कुछ खतम नहीं हो जाता वो इसे हार नहीं मानती थी अब इसके आगे की रिडिंग हम अगली वीडियो में करेंगे धन्यवाद